जब कोई क्रिकेटर अच्छा फॉर्म से गुजर रहा होता है तो अपनी फैंस की नज़रों में हीरो बन जाता है। उसके बाद कुछ मैच अगर गलती से भी खराब गुजर जाता है तो वही फैंस ट्रोल करने लगते हैं। आज तक कोई सारे खिलाड़ियों के साथ ऐसा हो चुका है। एग्जाम्पल के तौर पर Virat kohli, कुछ दिन पहले तक ना जाने क्यों Virat kohli को काफ़ी ट्रोल किया जा रहा था, लेकिन वही फैंस इस समय Virat kohli की तारीफ करते ही नहीं थकते। आपके समय में ऐसा ही Hardik pandya के साथ हो रहा है। मतलब एक दो मैच में आपका खराब फॉर्म तो पूरा अच्छे वक्त को भुला देता है। आज के वीडियो में हम ऐसा ही एक खिलाड़ी के बारे में बात करेंगे। इस खिलाड़ी को 2023 तक कुछ ज़्यादा ही ट्रोल किया जा रहा था, लेकिन अब वही बात कुछ और है। रियान पराग, दोस्तों आप लोग इन्हें जानते ही होंगे। 2024 की आईपीएल से पहले रियान पराग का बहुत बड़ा नाम नहीं था, लेकिन 2024 से पहले रियान पराग को काफी ट्रोल किया गया। रियान पराग, जिनका पूरा नाम है रियान पराग दास, इनका जन्म 10 नवंबर 2001 को गुवाहाटी में हुआ था। रियान पराग एक भारतीय क्रिकेटर है जो घरेलू क्रिकेट में कोहरा मचा रही है। डोमेस्टिक क्रिकेट में रियान पराग असम के लिए खेलते हैं और आईपीएल में राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं। क्रिकेट के प्रति रियान पराग का जुनून छोटी सी उम्र में ही शुरू हो गया था और ऐसा हो भी क्यों ना, क्योंकि रियान पराग के पिता खुद एक क्रिकेटर था जो महेंद्र सिंह धोनी के साथ काफी मैच खेल चुका था। रियान पराग का पिता पराग दास, जिन्होंने 46 फर्स्ट क्लास क्रिकेट मैच खेले हैं और इन्होंने 32 लिस्ट ए की मैच खेले हैं। रियान पराग को क्रिकेट में जाने का एक बहुत बड़ा रीजन था उनका परिवार, क्योंकि उनका माँ भी खेलों से जुड़ा हुआ था। रियान के पास चुनने के लिए बहुत सारे विकल्प थे, लेकिन उन्होंने क्रिकेट ही चुना। 14 साल की रियान पराग भारतीय क्रिकेट इतिहास में सबसे कम उम्र में फर्स्ट क्लास क्रिकेट में एंट्री किया, लेकिन कुछ कारणवश उस समय रियान पराग को अनुमति नहीं मिली। उसके बाद रियान पराग को इंटर स्टेट टी ट्वेंटी मैच खेलने का मौका मिला, लेकिन वहां रियान पराग कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। उसके बाद रियान पराग को अंडर 19 एशिया कप खेलने का मौका मिला भारत के लिए। फिर रियान पराग ने रणजी ट्रॉफी में असम के लिए डेब्यू किया। रियान पराग ने रणजी ट्रॉफी में अपना डेब्यू मैच में पहला इनिंग्स में रन बनाए थे 9 और दूसरा इनिंग्स में बनाए थे केवल 3, लेकिन गेंदबाजी से उन्होंने कमाल किया था, 2 विकेट उन्होंने चटकाए थे। उसके बाद रियान पराग को मौका मिला इंग्लैंड में युवा टेस्ट खेलने का। उसके बाद रियान पराग ने कई सारे बड़े-बड़े टूर्नामेंट खेले और वहां अच्छा प्रदर्शन भी किया। उसके बाद समय आया अंडर 19 विश्व कप की, जहां उन्होंने गेम से और बल्ले से सबका दिल जीत लिया। साल 2018 में विजय हजारे ट्रॉफी में असम के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए रियान पराग ने।
और उसके बाद साल 2019 में राजस्थान रॉयल्स ने रियान पराग को 20 लाख रुपयों में खरीद लिया। रियान पराग ने अपना पहले ही साल में एक अर्धशतक लगाया था, लेकिन उसके बाद रियान पराग का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा, जिसकी वजह से रियान पराग को काफी ट्रोल किया गया। लेकिन उसके बाद देखते ही देखते समय बीता जा रहा था, लेकिन रियान पराग का फॉर्म वापस नहीं आ रहा था। वो लगातार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहा था। कई बार फ्लॉप होने के बावजूद राजस्थान रॉयल्स ने उनको टीम में रखा। साल 2023 में सबसे ज्यादा ट्रोल करने वाला खिलाड़ी बन गया था रियान पराग। इन सब के बावजूद रियान पराग का हाथ नहीं छोड़ा राजस्थान रॉयल्स ने और रियान पराग को मौका देता ही रहा और जिसका फायदा इस समय राजस्थान रॉयल्स को मिलता हुआ। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में रियान पराग का एवरेज था 82 और उनका स्ट्राइक रेट था 180। साथ ही टी ट्वेंटी क्रिकेट में लगातार सात अर्धशतक बनाने वाले रियान पराग पहला खिलाड़ी बन गए और ये एक विश्व रिकॉर्ड है। विश्व में किसी भी खिलाड़ी ने यह कारनामा अभी तक नहीं कर पाया। सिर्फ यही नहीं, इन्होंने गेम से भी पूरा योगदान दिया। उन्होंने 11 विकेट भी चटकाए। रियान पराग ने 2023 की रणजी ट्रॉफी में 75 के एवरेज से और 105 के स्ट्राइक रेट से 300 के ऊपर रन बनाए। साथ ही साथ 20 छक्कों के साथ टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा छक्का भी लगाया। रियान पराग ने रणजी ट्रॉफी के इतिहास में दूसरा सबसे तेज शतक लगाया। रियान पराग ने रणजी ट्रॉफी में सिर्फ 56 गेम पर शतक लगा दिया था। और उसके बाद समय आता है आईपीएल 2024 की, जहां रियान पराग ने कोहरा मचा दिया। उन्होंने 31 सिक्सेस लगाए। रियान पराग ने चार अर्धशतक लगाए। शायद ऐसा भी हो सकता है कि विश्व कप के तुरंत बाद रियान पराग आपको इंडियन टीम में खेलते हुए देखे। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय।